नमस्कार दोस्तों, मैं नीतू स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके अपने YouTube channel tulips tips for you पर। पहले तो सर्वप्रथम आपको जन्माष्टमी की बहुत बहुत बधाई। और आप ये जो प्लांट देख रहे हैं purslane का, आज मैं इसके बारे में बात करने वाली हूँ। हालांकि बादल छाए हुए हैं और ये जो प्लांट है इसको बहुत ज़्यादा धूप पसंद है। तो आज इसी के बारे में मैं आपको कुछ टिप्स बताऊंगी, पांच मोस्ट इम्पॉर्टेंट टिप्स, जिससे कि आप अपने purslane में जो प्रॉब्लम है वो जान सकें और बहुत सारे फूल प्राप्त कर सकें। सबसे पहला जो इसका टिप है वो है सनलाइट। इसको बहुत अच्छी सनलाइट पसंद है। जितनी ज़्यादा आप इसको सनलाइट में रखोगे उतना ही ये ज़्यादा ब्लूम करेगा। तो आप ध्यान दें कि आपने अपना प्लांट कहाँ रख रखा है, बहुत ज़्यादा छाया में या सेमी शेड में तो नहीं है, क्योंकि अगर धूप हल्की सी भी लाइट होगी, जैसे कि अभी मैं वीडियो बना रही हूँ, धूप नहीं है तो प्लांट्स में उतनी जान नहीं रहती और फ्लावर्स ब्लूम भी कम करते हैं। सुबह सुबह की मॉर्निंग की, अर्ली मॉर्निंग की धूप ही इनको प्रभावित करती है और बहुत अच्छे अच्छे बड़ी संख्या में और फुल ब्लूम ये पौधा करता है। सेकंड जो टिप्स है वो है लेस वाटर। आपको वाटरिंग इसमें बहुत कम करनी है जब ऊपर की लेयर सूख जाए। इस प्लांट की फ्रेंड्स एक विशेषता है कि ये easy to maintain, easy to care plant है। इतना अच्छा प्लांट है कि आपके गार्डन में ये ज़रूरी है होना। इतना सुंदर और बहुत कम ये केयर मांगता है। आप छोटे से छोटे प्लांटर में इसको लगा दीजिए, वहाँ भी ये बहुत अच्छे से ब्लूम करेगा। आप देख रहे हैं मैंने छोटी-छोटी बॉटल्स में, कंटेनर में लगा रखा और बहुत अच्छे से ये ब्लूम कर रहा है। बहुत तेज़ जब धूप पड़ती है तो पौधे में जान आ जाती है, चमक उठता है। ये देखिए छोटी-छोटी बॉटल्स में भी ये काफ़ी सारा ब्लूम करता है। बस ब्लूम ये तब नहीं करेगा जब इसमें प्रॉब्लम है। अगर प्रॉब्लम सनलाइट की है या आपने ओवर वाटरिंग कर दी है तो ये पौधा ब्लूम नहीं करेगा। तीसरा जो इसका मेन इंपॉर्टेंट टिप्स है वो है infestation of mealybugs. Mealybug इस पर बहुत जल्दी लगते हैं, बहुत जल्दी अटैक होता है। बारिश का सीज़न होता है तब इसमें कई बार मिलीबग लग जाते हैं, तो आपको तुरंत ध्यान देना है। अगर मिलीबग है तो उस ब्रांच को आपको कट कर देना है। अगर बहुत ज़्यादा नहीं हो, दो तीन ब्रांच पर ही हो, तो आप उस ब्रांच को कट करके दूर फेंक दें अपने गार्डन से। और बहुत ज़्यादा मिलीबग्स का अटैक हो चुका है तो आपको एक लीटर पानी में एक टीस्पून बेकिंग सोडा, एक टीस्पून लिक्विड माइल्ड सोप और चार पांच ड्रॉप आपको वेजिटेबल ऑयल की अच्छे से मिक्स करके पौधे को नहलाना है बार बार। जैसे कि आज नहला दिया, फिर कल नहला दिया, फिर परसों, तीन चार दिन तक आप रेगुलर करोगे तो अच्छे तरीके से आप इसमें से मिलीबग्स हटा पाओगे और बहुत सारे फ्लावरिंग आपको प्राप्त होगी। तो ये कुछ रीजन्स है जिनकी वजह से आपका ये जो पौधा है फुल ब्लूम नहीं करता है। मैंने आपको तीन रीजन बताए हैं, ये आप तीनों रीजन ध्यान में रखें। सनलाइट, लेस वाटर आपको देना है और इन्फेस्टेशन अगर हो तो पहले आपको उसका इलाज करना है।
चौथा जो इसका मेन है कारण, वो इसकी पिंचिंग ना करना। हम क्या करते हैं कि जब भी प्लांट लगाते हैं काफ़ी सारा बढ़ जाता है और उसमें से काफ़ी सारे ब्लूम भी हो जाते हैं, फिर हमें डर लगता है कि प्लांट ख़राब हो जाएगा। इसकी आप जितनी ज़्यादा पिंचिंग करोगे उतना ही ज़्यादा ये ब्लूम करेगा। जब भी आप देखो कि फ्लावर आके उसमें सूख हो गए, सूख गए हैं, स्पेंड हो गए हैं, तो स्पेंड जितने भी फ्लावर्स हैं उन ब्रांचेज को आप अपने बिल्कुल कच्ची कच्ची इसकी ब्रांचेज होती है उसको हटाते जाइए। ये देखिए छोटे से एक बॉटल में है, कितना अच्छा ब्लूम कर रहा है। जब भी ये फ्लावर्स आके सूख जाते हैं उसके बाद में हल्के हल्के हाथों से आप इसकी पिंचिंग करते रहिए, नई नई ब्रांचेज इसकी आती रहेगी और ये पौधा अक्टूबर नवंबर तक आपका ब्लूम करेगा। मानसून में ये ब्लूम करना स्टार्ट करता है, पूरी गर्मियाँ, और फिर बाद में ये देखिए छोटी सी एक बोतल में है, इसमें भी ब्लूम हो रखा है, जबकि आज धूप नहीं है तब है ये। तो आपको पिंचिंग भी इसकी टाइम टू टाइम करनी है। पांचवा इसका जो मेन है वो है ओवर फर्टिलाइजिंग से भी ये पौधा परेशान हो जाता है। तो इसमें आप बार बार फर्टिलाइज़र नहीं दें, क्योंकि ये क्या है कि हम चार पाँच महीने का प्लांट है, तो जब भी आप इसकी मिट्टी बनाएं उसे ही अच्छी सी हेल्दी और रिच सॉइल बना लें। उसमें आपको सैंड, सॉइल और कोई भी खाद, डिकम्पोज्ड खाद हो, वो आप बराबर बराबर मात्रा में लेकर के अच्छी सी इसकी मिट्टी तैयार कर लें। और फिर भी अगर आपको लगता है कि आपकी मिट्टी थोड़ी हल्की बनी है या रिच नहीं है, तो आप लिक्विड फर्टिलाइज़र जैसे कि ऑनियन पील फर्टिलाइज़र है या बनाना पील फर्टिलाइज़र है, इनके वीडियोज़ मैं पहले ही अपलोड कर चुकी हूँ, ये सभी आप बनाएं और पंद्रह पंद्रह दिन से इसमें आप डाइल्यूट करके ये डालें। आपका पौधा हमेशा आपको मुस्कुराता हुआ दिखेगा और इनकी ब्लूम्स देख के आपका मन मयूर सच में नाच उठेगा। ये देखिए, मैं तो ये जब ही वीडियो बना पाती हूँ जिस दिन मेरी छुट्टी होती है, आज जन्माष्टमी की छुट्टी है, बादल छाए हुए थे और फिर भी इसमें ब्लूम देख के मुझसे रुका नहीं गया, तो मैंने सोचा क्यों ना आपसे ये शेयर करूँ, क्योंकि कई बार मैं जब शाम को आती हूँ तब इसमें मुझे फ्लावर्स नहीं मिल पाते हैं, तो मैं ये ब्लूम बहुत कम देख पाती हूँ। और आप भी इन सब बातों का ध्यान रखिए, जो मैंने फाइव टिप्स बताए हैं उन टिप्स में से आप देखें कि आपने कौन सा टिप्स फॉलो नहीं किया है, या इन टिप्स में से कोई एक रीज़न है जो आपके पौधे में फूल नहीं ला रहा है। तो इन फाइव टिप्स को फॉलो करके आप अपने प्लांट को अच्छे से ब्लूम दिला सकते हैं, बहुत अच्छे से फ्लावरिंग प्राप्त कर सकते हैं। आई थिंक आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। फिर भी अगर कोई क्वेरी है तो आप मेरे कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट करें। Thank you for watching. Bye.